सो दोस्तों, NDTV को फाइनली गौतम अडानी ने खरीद लिया है, इसकी न्यूज सामने आ चुकी है। और न्यूज सामने आने के बाद कल से सोशल मीडिया पे एक जोक चल रहा है जहां पर कहा जा रहा है कि अब NDTV का नाम हो जाएगा नरेंद्र दामोदर दास टेलीविजन। इसी के साथ भक्तों के बीच में बहुत तगड़ी खुशी की लहर है और भक्तों के अजीब अजीब रिएक्शन निकल कर आ रहे हैं। जरा ठहर जाइए, आपको सब दिखाने का काम करूंगा क्योंकि भक्तों के रिएक्शन पे ravish kumar जी का भी एक रिएक्शन निकल कर आया। लेकिन सीरियस बात क्या है? सीरियस बात यह है कि आखिरकार NDTV का एक्विजिशन हुआ कैसे, क्योंकि अगर इस टाइम की बात करी जाए तो मेन स्ट्रीम मीडिया में सिर्फ दो चैनल्स ऐसे थे जो सच दिखाने का काम कर रहे थे। पहला NDTV और दूसरा न्यूज 24। NDTV तो बिक गया और बहुत जल्द न्यूज 24 भी इसी तरीके से बिक सकता है। अगर आप जानना चाहते हैं कैसे, तो इस वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक जरूर देखना और हां, उस लाइक के बटन को दबा दो जिससे कि यूट्यूब इस वीडियो को और ज्यादा लोगों तक पहुंचाने का काम करे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज, एक्विजिशन हुआ कैसे, क्योंकि यही कहानी न्यूज 24 के साथ भी हो सकती है। उसके बाद हमारे देश के मीडिया की क्या हालत हो जाएगी ये तो आप समझ ही सकते हैं। तो यार एक्विजिशन की अगर बात करी जाए तो साल 2009 में ही कहीं ना कहीं इसका एक्विजिशन हो चुका था, लेकिन अडानी का नाम उस टाइम पर पूरे सिनेरियो में नहीं आया था। एक्चुअली हुआ क्या था कि साल 2009 में NDTV के जो प्रमोटर कंपनी है उन्होंने अपना एक एग्जिस्टिंग लोन उतारने के लिए, जो कि आईसीआईसीआई बैंक से उन्होंने ले रखा था, उसके लिए 400 करोड़ का एक लोन लिया। ये जो प्रमोटर कंपनी है इसका नाम है आरआरपीआर होल्डिंग। आरआरपीआर होल्डिंग का फुल फॉर्म यहां पर है राधिका रॉय प्रणॉय रॉय होल्डिंग, यानी कि कंपनी के वो लोग जिनका टॉप पे इस टाइम नाम भी सामने आता है। इस कंपनी ने 400 करोड़ का लोन लिया और ये लोन लिया गया वीसीपीएल से। वीसीपीएल का फुल फॉर्म है विश्व प्रधान कमर्शियल प्राइवेट लिमिटेड। अब इस लोन के बदले में वारंट जारी करे आरआरपीआर होल्डिंग ने, और इस वारंट की अगर मैं आपको बताऊं तो ये वारंट बहुत इंपॉर्टेंट चीज होते हैं। इस वारंट के बेसिस पे जिस कंपनी के पास ये वारंट्स जाते हैं वो कंपनी एक्चुअली प्रमोटर कंपनी के 99.50% शेयर्स ले सकती है। इन वारंट्स को कभी भी शेयर्स में तब्दील करने का काम किया जा सकता है। यानी कि 2009 में जब ये लोन लिया गया था, जिस टाइम पर ये वारंट्स दिए गए थे, उस टाइम पर ही वीसीपीएल ने एक्विजिशन एक तरीके से कर लिया था। लेकिन वीसीपीएल और अडानी, इनका जो रिलेशन है ये बाद में निकल करके सामने आता है। इसी के साथ आपको ये भी बताना चाहता हूं कि आरआरपीआर होल्डिंग्स जो है उनके पास 29.18% शेयर्स थे,
लेकिन इसके अलावा भी प्रणय रॉय और राधिका रॉय के पास 15.94 और 16.32 परसेंट शेयर्स हैं रिस्पेक्टिवली। लेकिन मेजर चंक जो कि आरआरपीआर होल्डिंग के पास था वो इस टाइम पर अडानी के पास जा चुका है।
एक छोटा सा आर्टिकल का स्क्रीनशॉट आपके सामने रखना चाहता हूं जिसमें थोड़ी सी और डिटेल भी यहां पर दे रखी है, जहां पर कहा गया है कि the notice states that VCPL has exercised its option to convert 19,19,000 warrants into equity shares of RRPRH यानी कि holdings At rupees 10 per share and the total of rupees 1.99 crore has been transferred to RRPR Holdings, NDTV added. अब दोस्तों यहां पर आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग टेबल दिखाना चाहता हूं और इसी टेबल के बेसिस पे आपको यह भी समझाना चाहता हूं कि किस तरीके से सेम प्रोसीजर जो है वो न्यूज़ 24 के साथ भी हो सकता है और न्यूज़ 24 के अंदर भी अडानी का स्टेक अभी थोड़े दिनों में आपको देखने को हो सकता है मिल जाए। आपको एक डायग्राम दिखाना चाहता हूं जो कि मैंने कल की एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो में भी शेयर किया था और उसके साथ और भी बहुत सारी चीजें समझाई थी। अगर आपने नहीं देखा हो तो आई बटन पे जाकर देख लीजिए। इस डायग्राम में दिखाया गया है कि मुकेश अंबानी किस तरीके से मीडिया में पैसा लगाते हैं और किस तरीके से और भी पूंजीपतियों का पैसा लगा हुआ है। अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे वीसीपीएल का आपको नाम नजर आएगा पर्पल कलर के बॉक्स में, जहां पर नंबर फाइव लिखा हुआ है। वीसीपीएल के पास जो पैसा है वो एमिनेंट कंपनी से आता है एक लोन के तौर पे, और वीसीपीएल ने ही पैसा डाल रखा था लोन के तौर पे NDTV के अंदर। इसके अलावा एमिनेंट जो कंपनी है उसने लोन के तौर पे पैसा दे रखा है न्यूज 24 को, यानी कि वीसीपीएल ने जैसे कि एक लोन दिया हुआ था NDTV को, एमिनेंट कंपनी ने भी यहां पर लोन दे रखा है न्यूज 24 को, और यहां पर डेफिनेटली उनके पास भी कोई ना कोई वारंट्स ऐसे में जरूर होंगे। साथ ही आपको एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहां दिखाना चाहता हूं, वीसीपीएल की बात करी जा रही है, वीसीपीएल को खरीदने का काम कर लिया है यहां पर अडानी ने, लेकिन वीसीपीएल के अंदर पहले जो इक्विटी थी वो किसकी थी? शिनानिनो की। शिनानिनो के अंदर जो इक्विटी है वो किसकी है? रिलायंस की। और रिलायंस किसका है? मुकेश अंबानी का। यानी कि पहले NDTV के अंदर जो है कहीं ना कहीं मुकेश अंबानी का पैसा लगा हुआ था, लेकिन अब जो पैसा है वो कहीं ना कहीं गौतम अडानी का हो चुका है और मालिकाना हक भी काफी हद तक उनके पास आ चुके हैं। तो एक तरीके से आप इसको यह भी समझ सकते हैं कि यहां पर अडानी ने NDTV को खरीदा इसलिए जिससे कि वो अंबानी का होल्ड यहां से हटा पाए। साथ ही अंबानी ने जो रिसेंटली नेटवर्क 18 को एक्वायर करने का काम किया था, अंबानी की डील को फ्लॉप शो यहां पर करने का काम कर पाए गौतम अडानी। अगर गौतम अडानी की बात करी जाए और उनके मीडिया के अंदर इन्वेस्टमेंट की बात करी जाए तो थोड़े टाइम पहले क्विंट में भी उन्होंने इन्वेस्ट करने का काम किया था। लोग यहां पर यह भी कह सकते हैं कि अगर क्विंट का कंटेंट यहां चेंज नहीं किया गया या फिर वहां पर अभी तक भी थोड़ी बहुत निष्पक्ष पत्रकारिता दिख जाती है तो हो सकता है NDTV के साथ भी ऐसा हो। तो यार ऐसा बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि NDTV जो है वो भारतीय जनता पार्टी की हिट लिस्ट पे है और ये बात आप और मैं अच्छे तरीके से जानते हैं। नरेंद्र मोदी आज तक NDTV पे नहीं गए हैं और ये इटसेल्फ हमारे को बताता है कि आखिरकार अंदर से कितनी ज्यादा नफरत करते हैं वो NDTV से और NDTV को किस तरीके से वो वो खत्म करने का काम करेंगे अडानी के थ्रू। तो दोस्तों ये तो था एक्विजिशन किस तरीके से और किस तरीके से ये सेम प्रोसीजर अपनाया जा सकता है न्यूज़ 24 के साथ। इसलिए मैं बार बार बोलता हूं कि यूट्यूब पे जो मीडिया है, जो जर्नलिस्ट हैं, उनको प्लीज आगे आके सपोर्ट करने का काम करें। कहीं ऐसा ना हो कि एक दिन गौतम अडानी यूट्यूब को भी खरीदने का यहां पर काम कर ले। खैर आगे बढ़ना चाहता हूं और दिखाना चाहता हूं आपको यहां पर भक्तों के पागलपने वाले रिएक्शन। जी हां, भक्त जो है इस टाइम पर पूरी तरीके से खुशी से पागल हो चुके हैं NDTV के बिकने के बाद, क्योंकि भक्त अब ये सोच रहे हैं कि NDTV बिकने के बाद ravish kumar की नौकरी चली जाएगी। सोचिए, सबसे बड़ी हंसने वाली बात यहां पर यह है कि जिन भक्तों के खुद के नौकरी के लाले पड़े हुए हैं उनको मजा ये आ रहा है कि रवीश कुमार की नौकरी चली जाएगी। आपको दिखाना चाहूंगा कि क्या-क्या रिएक्शंस निकल कर आ रहे हैं और गोदी मीडिया के भी लोगों के रिएक्शंस। सुशांत सिन्हा को देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर, इस न्यूज को कोट ट्वीट करके लिखा है इस बेवकूफ आदमी ने कि अब मसीहा कुमार शाहरुख को मिश्रा कैसे बता पाएंगे। आगे अपनी स्क्रीन पर देखिए अमित कुमार, ये भी एक बहुत बड़ा संगी चिंटू है, इसने लिखा है कि preparation for YouTube already started और रवीश कुमार सर का एक मीम बनाने का काम किया। उसके अलावा मूड ऑफ द नेशन, जिसके डीपी पे ही नूपुर शर्मा की फोटो लगी है, आगे आप सारी कहानी समझ ही लीजिए। इसमें यहां पर एक मीम दिया हुआ है जहां पर अदानी लिखा गया, एक तरफ रवीश कुमार लिखा गया, नीचे लिखा हुआ है कांप काहे रहे हो। उसके आगे एक और है now Ravish Kumar will work in Dhruv Rathi's business, और नीचे एक दुग्गल, नीचे एक फोटो दी गई है जिसके ऊपर लिखा हुआ है Duggal medical store and clinic. तरीके के अनगिनत इस टाइम पर मीम्स शेयर करे जा रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, खासतौर से Twitter के ऊपर, और भक्त जो है पूरी तरीके से अपना पागलपना निकालने का काम कर रहे हैं। एक्चुअली में इनकी भी गलती नहीं है, बहुत दिन से इनके पास कोई मटेरियल ही नहीं आया था। बार बार नरेंद्र मोदी की फजीहत हो रही थी, बार बार भारतीय जनता पार्टी की फजीहत हो रही थी, बार बार इन्हीं भक्तों की फजीहत हो रही थी, और ऐसे में अपना मुंह छुपाने का ये लोग काम कर रहे थे। बड़ी मुश्किल से कोई ऐसी चीज निकल कर आई है जहां पर ये लोग अपनी छाती पीट सकते हैं, तो भाई क्यों ना पीटे आखिरकार। इसी के साथ दोस्तों आपको दिखाना चाहता हूं कि रिसेंटली थोड़ी देर पहले ही रवीश कुमार सर का भी इस पूरी न्यूज के ऊपर एक रिएक्शन निकल कर आया। सोचिए जरा, कोई और बड़ा पत्रकार होता या फिर कोई और बड़ा आदमी होता ना, तो इस चीज के ऊपर पूरी तरीके से चुप बैठ जाता, उसको पूरी तरीके से सांप सूंघ जाता। लेकिन रवीश कुमार सर अलग हैं, इससे हमारे को पता चलता है कि उन्होंने इस चीज के ऊपर भी रिएक्शन दे दिया, एक ट्वीट करा है, इसमें क्या लिखा है जरा देख लीजिए। माननीय जनता, मेरे इस्तीफे की बात ठीक उसी तरीके से अफवाह है जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुझे इंटरव्यू देने के लिए तैयार हो गए हैं और अक्षय कुमार बम्बैया आम लेकर गेट पर मेरा इंतजार कर रहे हैं, आपका रवीश कुमार। ये ट्वीट करके साफ रवीश कुमार ने भक्तों के ऊपर एक निशाना साधा और भक्तों की बोलती बंद करने का काम किया। कल से भक्ति लगे पड़े हैं ये कहने में कि रवीश कुमार को NDTV से निकाल दिया जाएगा या फिर वो अब छोड़ देंगे NDTV, लेकिन रवीश कुमार ने यहां पर एयर को क्लियर करने का काम किया और भक्तों के पिछवाड़े पर तगड़ी लात मारने का काम किया। लेकिन दोस्तों हमारे को इस बात को नहीं भूलना चाहिए कि आखिरकार किस तरीके से जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं ये मीडिया को कंट्रोल करने का काम कर रहे हैं और बड़ा कंट्रोल लेने की यहां पर कोशिशें कर रहे हैं। यूट्यूब के ऊपर भी ऐसी सेम कोशिश हो सकती है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। लेकिन ये जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं इनका कहीं ना कहीं जुड़ाव किस पार्टी से, ये भी हमारे को पता होना चाहिए। इस सब चीजों के साथ इस वीडियो को यहीं खत्म करना चाहूंगा। आपका क्या सोचना है इस पूरे मैटर के बारे में, प्लीज नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ। इनफैक्ट हर मैटर पे, हर वीडियो पे नीचे कमेंट करके बताया करो कि आपकी क्या राय है। मुझे आपकी राय पढ़ने में बहुत ज्यादा अच्छा लगता है और आपसे एक कनेक्शन सा फील होता है मुझे यहाँ पे। साथ ही आपको यह भी कहना चाहूंगा कि अपनी मेंटल हेल्थ का प्लीज ध्यान रखो। मैंने रिसेंटली ऐसे बहुत सारे केसेस देखे अपने अराउंड जो कि मेंटली काफी ज्यादा अफेक्टेड हो जाते हैं सोशल मीडिया की वजह से, या फिर ये जो इस टाइम पर हमारे देश में माहौल चल रहा है उसकी वजह से। चाहे न्यूज कैसी भी हो, प्लीज उसको अपने दिमाग पे हावी मत होने दीजिए, अपने आवाज को उठाइए लेकिन अपने बीपी को मत बढ़ाइए प्लीज। दोस्तों इसी मैसेज के साथ इस वीडियो को यहीं खत्म करना चाहूंगा। मुलाकात होगी आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में। बस कहीं इसी के साथ मेरा चैनल ना बिक जाए।